हेलो बच्चो हमारा प्रस्ण है वैदुत छेत्र समरूप है तो वैदुत बल रिखाएं होंगी इसके उतर कुछ इस प्रकार है चले इस प्रस्ण को हल कर दें बच्चो चूंकि यह है वैदुत छेत्र अगर हम देखेंगे तो यहां पा बल रिखाएं का यह एक गुण होता ह अगर हम वैदूद बल रिखायां की बात करें, अगर हम कोई positive चार्ज लें, तो जो वैदूद बल रिखाया होती है, वह यह होती है, इसके बाहर, यानि ये बाहर की उर लगती है, वैदूद बल रिखाया, यह positive charge के लिए अगर हम यहाँ पर वैदुत बल रिखाएं देखें negative charge के लिए तो यहाँ पर negative charge के लिए आपका यह अंदर की और होती है यह negative की और होती है यह जो वैदुत बल रिखाएं है यह आपकी इस तरीके से कुछ होती है आप चुंकि यहाँ पर दिया है वैदुत बल जो है समरूप है माल लीजिए कोई यह आपका वैदुत छेतर है तो जो वैदुत बल रिखाएं होंगी यह भी मतलब समानतर होंगी जो हमारा और एक चीज हम जाते हैं वैदुत बल रिखाएं कि दिशा अगर हमें इसको वैदुत बल रिखाएं कि दिशा हमारा वैदुत बल वैदुत बल कि दिशा बताती है यानि यह अगर वैदुत छेतर समरूप है हमारी जो वैदुत बल रिखाएं है वो जो है यह समानतर होंगी यह बच्चव एक प्रापर्टी है यह यानि इसका आपसंडी करेक्ट रांसर है थांक यू